हेलो एवरीवन, अगर आप इस बार क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम देने वाले हैं तो आपके लिए क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, क्योंकि आज की इस क्लास में हम लोग इंग्लिश का most important model set cover करने वाले हैं और आज की इस मॉडल सेट में जितने भी सारे क्वेश्चन हैं, जी हाँ, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको यहीं से बहुत सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। जी हाँ, आपको एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है क्योंकि इस मॉडल सेट में जितने भी सारे क्वेश्चन हैं ये सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है। आपको यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाएंगे, तो आपको किसी भी हाल में क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है, आपको क्लास के लास्ट तक बने रहना है और आपको आंसर पता होगा तो वो साथ साथ में आंसर बताते चलना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, और अगर क्लास आपको अच्छी लगे तो आपको लाइक कर देना, अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पे नया आ रहा है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि जितनी भी क्लास है सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। जी हाँ, और मैं जितनी भी क्लास आपके ले चुका हूँ आपको एक भी क्लास को मिस नहीं करना। जी हाँ, क्योंकि मैंने बहुत सारी इंग्लिश की क्लासेस ले चुका है, बहुत सारे मॉडल सेट है वो आपको कवर करा दिए हैं। अगर आप सारे क्लास को कर लेते हैं, सारे मॉडल सेट को आप एक, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं तो आप एक, एक बोर्ड एग्जाम में जी हाँ अच्छे स्कोर करेंगे। तो आपको क्या करना होगा, सारे जितने भी क्लासेस मैंने ले लिया आपको एक बार रिवाइज कर लेना है ताकि आपका जो सिलेबस है इंग्लिश का वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाए और आप और आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेके आए। जी हाँ, आपको इंग्लिश वाले प्लेलिस्ट में आके चेक कर लेना है और अब तक आपने अगर टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़ा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करके जुड़ जाना है और मैंने लाइव कमेंट में भी पिन कर दिया, आप वहाँ से भी डायरेक्टली जुड़ सकते हैं और जो भी डाउट्स हो जो भी क्वेश्चन वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। फिलहाल हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन को देखेंगे और आप लोग कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताइए कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन वन में, Rita did not clean the room, choose the suitable passive voice. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा सुटेबल पैसिव वॉइस है वो आपको चूज करने हैं। चलिए तो बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर वन का। जी हाँ, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, यानी the room was not clean by Rita right answer हो जाएगा। चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर टू को देखिए क्या बोला जा रहा है टू में और यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन टू का करेक्ट होगा। Ram is singing a bhajan, choose the best passive voice. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा बेस्ट पैसिव वॉइस है वो आपको चूज करने हैं। तो टू का right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं ए भजन इज यहाँ पे क्या हो जाएगा, यानी being B E I N G यानी बीइंग संग बाई राम हो जाएगा। तो यहाँ पे मिस्टेक हो चुका है, कोई बात नहीं, तो ऑप्शन नंबर सी आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, यानी a bhajan is being sung by Ram हो जाएगा। चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर थ्री को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, a man drives the car, choose the best passive voice. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा बेस्ट पैसिव वॉइस है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। तो थ्री का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं the car is driven by a man हो जाएगा। चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए क्या बोला जा रहा है और यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन फोर का करेक्ट होगा। We saw him cross the river, choose the best passive voice. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको बेस्ट पैसिव वॉइस को चूज करने हैं। तो फोर का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं he was seen cross the river by us. चलिए आप क्वेश्चन नंबर फाइव को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, the van is being driven by Rahman, choose the best active voice. जी हाँ, यहाँ पे आपको एक्टिव वॉइस चूज करना है, कौन सा होगा। तो फाइव में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Rahman is driving the car. चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए क्या बोला सिक्स में और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन सिक्स का करेक्ट होगा।
It is known to you, choose the best active voice. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको एक्टिव वॉइस चूज करना है, कौन सा होगा? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं you know it. चलिए अब क्वेश्चन नंबर सेवन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। My brother dash yet, choose the correct tense form. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा टेंस फॉर्म यूज होगा? तो सेवन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं my brother has not come yet. चलिए अब क्वेश्चन नंबर एट को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Sita dash to the picture on Sundays, choose the correct tense form. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको टेंस फॉर्म यूज करना है, कौन सा होगा? तो एट में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Sita goes to the picture on Sundays. चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है नाइन में। वेरी गुड, यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। The patient dash before the nurse came, choose the correct tense form. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको टेंस फॉर्म चूज करना है, कौन सा होगा? तो नाइन में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं the patient collapsed before the nurse came. चलिए अब क्वेश्चन नंबर टेन को देख लीजिए। I dash interested in metaphysics, choose the correct tense form. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको टेंस फॉर्म बताना है कौन सा होगा। तो टेन में right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं I have always been interested in metaphysics. चलिए अब क्वेश्चन नंबर इलेवन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। As soon as the teacher dash the students will stand up. जी हाँ, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन में कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं as soon as the teacher comes the students will stand up. चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखिए क्या बोला जाए ट्वेल्व में, और कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन ट्वेल्व का करेक्ट होगा। जी हाँ, क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे। Dash he live long, choose the correct auxiliary verb. जी हाँ, तो कौन सा यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब यूज होगा? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं मे ही लिव लॉन्ग। चलिए आप क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। My cousin dash swim when he was six years old. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको ऑक्सिलरी वर्ब चूज करना है, कौन सा होगा? तो थर्टीन का right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं my cousin could swim when he was six years old. चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो चुका है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देख लेंगे क्या बोला जा रहा है, और आप लोग कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताना मत भूलिएगा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा आपको बताना है। When I was young I dash read without glasses. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको ऑक्सिलरी वर्ब चूज करना है, कौन सा होगा? तो ये फोर्टीन में right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं when I was young I could read without glasses. चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हो चुका है, फिफ्टीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। We dash duly fill our application. यहाँ पे भी आपको ऑक्सिलरी वर्ब चूज करना है, कौन सा होगा? तो फिफ्टीन में right answer option number A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं we should duly fill our application. चलिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Dash out dash I go out sir, choose the correct auxiliary verb. जी हाँ, यहाँ पे बताइए कौन सा ऑक्सिलरी वर्ब यूज होगा। तो सिक्सटीन में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं may I go out sir. चलिए तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, और आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन सेवनटीन का करेक्ट होगा। He climbed up a tree, he had seen a wolf. जी हाँ, यहाँ पे आपको सुटेबल कॉम्बिनेशन बताना है, कौन सा कॉम्बिनेशन सुटेबल है। तो सेवनटीन का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, नहीं option number D having seen a wolf he climbed a tree right answer हो जाएगा।
चलिए अब क्वेश्चन नंबर एटीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Mohit is ill, he is working hard, choose the suitable combination. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको सुटेबल कॉम्बिनेशन बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो एटीन का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Mohit is ill yet he is working hard. चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, और आप लोग राइट बताइएगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा नाइनटीन का। Kiran could not come, she was tired, choose the suitable combination. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको सुटेबल कॉम्बिनेशन बताना है कौन सा करेक्ट है। तो नाइनटीन में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Kiran could not come because she was tired. चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Ram came yesterday, he was a scientist and teacher. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको सुटेबल कॉम्बिनेशन बताना है कौन सा कॉम्बिनेशन सुटेबल है। तो ट्वेंटी में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Ram a scientist and teacher came yesterday. चलिए आप देख लेंगे next question, question number twenty one क्या बोला जा रहा है ट्वेंटी वन में। The poor alone deserves help, choose the suitable negative sentence. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा नेगेटिव सेंटेंस सुटेबल है। तो ट्वेंटी वन में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं none but the poor deserves help. चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Always speak the truth, choose the suitable negative sentence. जी हाँ, यहाँ पे बताने कौन सा नेगेटिव सेंटेंस सही है। तो ट्वेंटी टू में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं नेवर टेल ए लाई। चलिए तो आप देख लेंगे next question, question number twenty three क्या बोला जाए ट्वेंटी थ्री में। Can a man live forever, choose the suitable negative sentence. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको नेगेटिव सेंटेंस चूज करना है कौन सा होगा। तो ट्वेंटी थ्री में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं a man can't live forever. चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को देख लीजिए। Can it be true, choose the suitable negative sentence. जी हाँ, यहाँ भी बताइए कौन सा नेगेटिव सेंटेंस सुटेबल है। तो ट्वेंटी फोर में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं it can not be true हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। This is a kilo dash rice for you. जी हाँ, यहाँ पे आपको करेक्ट प्रेपोजिशन यूज करने हैं। तो कौन सा प्रेपोजिशन यहाँ पे आएगा। तो ट्वेंटी फाइव में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं this is a kilo of rice for you. चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखेंगे और आप लोग कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट होगा। क्या बोला जा रहा है, we should be kind dash animals. जी हाँ, यहाँ पे आपको, यहाँ पे भी आपको प्रेपोजिशन का यूज करना है कौन सा आएगा। तो ट्वेंटी सिक्स में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं we should be kind to animals. चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन को देख लीजिए। I will wait dash he returns, choose the suitable preposition. जी हाँ, यहाँ पे भी बताइए कौन सा प्रेपोजिशन का यूज होगा। तो ट्वेंटी सेवन में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं I will wait until he returns. चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट को देख लीजिए। The sword is hanging dash my head, choose the suitable preposition. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको प्रेपोजिशन का यूज करना है कौन सा होगा। बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं the sword is hanging over my head. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी ट्वेंटी नाइन क्या बोला जाए ट्वेंटी नाइन में, और आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। He died dash his society, choose the suitable preposition. जी हाँ, यहाँ पे बताइए कौन सा सुटेबल प्रेपोजिशन है। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं he died for his society.
चलिए तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या बोला जा रहा है, the work was done dash haste, choose the suitable preposition. जी हाँ, यहाँ पे पता नहीं कौन सा प्रीपोजिशन यूज होगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा नहीं, the work was done in haste. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या बोला जा रहा है, चूज द करेक्ट सेंटेंस। जी हाँ, यहाँ पे कौन सा सेंटेंस करेक्ट है वो आपको बताने हैं। तो थर्टी वन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, bread and butter is my breakfast. चलिए अब देख लेंगे next question, question number thirty two क्या बोला जा रहा है थर्टी टू में, चूज द करेक्ट सेंटेंस। जी हाँ, कौन सा सेंटेंस करेक्ट है वो आपको चूज करने हैं। तो थर्टी टू में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, these boys will play cricket. चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को देख लीजिए, चूज द करेक्ट सेंटेंस। जी हाँ, तो यहाँ पे करेक्ट सेंटेंस है, तो यहाँ पे थर्टी थ्री में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, how many people are there in your family. चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थर्टी फोर क्या बोल रहा था थर्टी फोर में, वेरी गुड, स्क्रीन पे आ चुका है question, choose the correct sentence. जी हाँ, कौन सा यहाँ पे करेक्ट सेंटेंस है, तो थर्टी फोर में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, that was surely a mistake. चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, ही प्लेस डैश टेबल। जी हाँ, चूज द बेस्ट आर्टिकल। जी हाँ, तो कौन सा यहाँ पे आर्टिकल यूज होगा, तो थर्टी फाइव में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, ही प्लेस द टेबल. चलिए अब देख लीजिए क्वेश्चन थर्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है, there is dash garden behind the house, choose the best article. जी हाँ, तो कौन सा यहाँ पे बेस्ट आर्टिकल्स है, तो यहाँ पे थर्टी सिक्स में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, there is a garden behind a house. चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थर्टी सेवन और राइट आंसर बताइए कौन सा होगा थर्टी सेवन का यहाँ पे correct, he plays dash tennis well, choose the best article. जी हाँ, कौन सा यहाँ पे आर्टिकल यूज होगा, तो थर्टी सेवन में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, नो आर्टिकल यानी नन ऑफ दिस हो जाएगा। चलिए तो अब देख लीजिए क्वेश्चन थर्टी एट क्या बोला जा रहा है, my brother is dash S I of police. जी हाँ, यहाँ पे आपको आर्टिकल यूज करने हैं कौन सा होगा, तो यहाँ थर्टी एट का right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, my brother is an S I of police. चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, he sent dash S O S, choose the best article. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको आर्टिकल यूज करना है कौन सा होगा, तो थर्टी नाइन में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, he sent an S O S. चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर फोर्टी क्या बोला जा रहा है फोर्टी में, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। I dash like listening classical music, choose the best option. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा बेस्ट ऑप्शन है, तो फोर्टी का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, I do not like listening classical music. चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, he is dash of me, choose the suitable option. जी हाँ, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सुटेबल है वो आपको बताना है, तो फोर्टी वन में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, he is jealous of me. चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू को देख लीजिए, चूज द करेक्ट स्पेलिंग। जी हाँ, यहाँ पे कौन सा स्पेलिंग करेक्ट है यानी कौन से ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, तो फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, क्विक। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री को देखिए क्या बोला जा रहा है, तो राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। चूज द करेक्ट स्पेलिंग। जी हाँ, यहाँ पे भी आपको करेक्ट स्पेलिंग बताना है कौन सा वर्ड का यहाँ पे, यानी कौन से ऑप्शन में करेक्ट है। तो 43 में जो ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल करेक्ट है, यानी वाटर इज। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 44 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। चूज द करेक्ट स्पेलिंग। जी हाँ, यहाँ पे भी आपको करेक्ट स्पेलिंग बताना है कौन से ऑप्शन में सही है। तो 44 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाने ऑक्यूपेशन। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 45 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। चूज द करेक्ट स्पेलिंग। जी हाँ, यहाँ पे भी बताइए कौन सा स्पेलिंग यहाँ पे करेक्ट है, यानी कौन से ऑप्शन में। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाने कैंपेनर। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 46 और आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 46 का करेक्ट होगा। Someone dash given me the message. जी हाँ, choose the most correct option. यहाँ पे कौन सा मोस्ट करेक्ट ऑप्शन है, तो 46 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाने someone has given me the message. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 47 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Milk and fruits dash good for health, choose the most correct option. जी हाँ, कौन सा यहाँ पे मोस्ट करेक्ट ऑप्शन है, तो 47 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, milk and fruits are good for health. चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 क्या बोला जा रहा है। वेरी गुड, स्क्रीन पे आ चुका है क्वेश्चन, तो राइट आंसर बताइए। Each boy and each girl dash a separate room, choose the most correct option. जी हाँ, यहाँ भी आपको मोस्ट करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है कौन सा होगा, तो 48 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा ना, each boy and each girl has a separate room. चलिए अब क्वेश्चन 49 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। The origin of this manners and customs dash unknown, choose the most correct option. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको बताना है कौन सा ऑप्शन मोस्ट करेक्ट है, तो यहाँ पे 49 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, the origin of this manners and customs is unknown. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 50 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Her her hard work and dedication dash paid off. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको मोस्ट करेक्ट ऑप्शन चूज करने कौन सा होगा, तो 50 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, her hard work and dedication has paid off. जी हाँ, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए, तो आपको एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है। जी हाँ, और अभी आपको क्लास क्लास तक बने रहना है, और अभी अब तक क्लास को लाइक नहीं किया तो आप लोग लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम लोग इसी तरह अभी टोटल क्वेश्चन 100 कवर करेंगे और आपको क्लास क्लास तक इसी तरह आंसर बताते चलना और अपने दोस्तों को शेयर भी कर देना है। तो क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन 51 में, the teacher says rose smell sweet. जी हाँ, यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करने हैं। जी हाँ, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 51 में, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा नहीं, the teacher says that rose smell sweet right answer हो जाएगा। चलिए आप क्वेश्चन 52 को देख लीजिए। Sameer said you are telling the truth, choose the indirect narration. जी हाँ, कौन सा यहाँ पे करेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन है वो बताने हैं, तो 52 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, Sameer says that I am telling the truth. चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53 और राइट आंसर बताइए 53 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, तो क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे। Shall I open the door Harish ask. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको करेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन बताना है कौन सा होगा, तो 53 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाने, Harish ask if he should open the door. चलिए आप क्वेश्चन 54 को देख लीजिए। He said I have got a toothache. जी हाँ, यहाँ पे भी आपको इनडायरेक्ट नरेशन बताना है कौन सा इनडायरेक्ट नरेशन करेक्ट है, तो 54 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, he said that he had got a toothache. चलिए अब देख लेंगे क्वेश्चन 55 क्या बोला जा रहा है। चलिए वेरी गुड, आ चुका है क्वेश्चन स्क्रीन पे। चलिए तो राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। Sheila said that Rita kept her waiting, choose the correct direct narration. जी हाँ, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट नरेशन बताना है कौन सा करेक्ट है। तो 55 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, Sheila said Rita kept me waiting. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 56 को देख लीजिए। He exclaimed with sorrow that he was ruined, choose the correct direct narration. जी हाँ, यहाँ पे आपको डायरेक्ट नरेशन बताना है कौन सा करेक्ट है। तो 56 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, he said alas I am ruined. चलिए आप देख लेंगे next question, question number 57 और आप राइट आंसर बताइए कौन सा 57 का ऑप्शन करेक्ट होगा। You are dash the poor, choose the correct verb form. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा करेक्ट वर्ब फॉर्म है वो आपको बताने हैं। तो 57 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, you are helping the poor. चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 58 क्या बोला जा रहा है, चूज द करेक्ट सेंटेंस। जी हाँ, यहाँ पे कौन सा सेंटेंस करेक्ट है वो आपको बताने हैं। तो यहाँ पे 58 में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, he is an honourable man. चलिए अब क्वेश्चन 58 हो चुका है, 59 का राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। He spoke dash, choose the correct option. जी हाँ, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है वो आपको बताने हैं। तो 59 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, he spoke in a loud voice. चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60। जी हाँ, तो आ चुका है क्वेश्चन स्क्रीन पे, क्या बोला जा रहा है, of all the students in the class Ram is surely, choose the best option. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा बेस्ट ऑप्शन चूज होगा, यहाँ पे कौन सा बेस्ट ऑप्शन होगा वो आपको चूज करने हैं। तो 60 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, Ram is surely the most intelligent. जी हाँ, तो अब हम लोगों ने यहाँ पे जो ग्रामर पोर्शन है वो बिल्कुल कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग यहाँ पे 60 टू 100 जो क्वेश्चन कवर करेंगे ये सारे बुक पोर्शन से होंगे। तो आपको सारे क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर 61 में, the sentence the distinguishing characteristics of modern civilization is our indefinite multiplicity of wants is from. जी हाँ, ये जो मैंने यहाँ पे सेंटेंस बताया ये बताने हैं आपको ये कहाँ से लिया गया है। जी हाँ, तो कौन से यहाँ पे इससे है, तो यहाँ पे 61 का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से ये सेंटेंस है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 62 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, Gandhi ji went to Champaran in. जी हाँ, तो गांधी जी कब चंपारण गए थे, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, 1917 ईस्वी में। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 63 और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 63 का करेक्ट होगा। Who was overwhelmed by the trust of his people have placed in him. जी हाँ, कौन सा यहाँ पे राइट आंसर हो जाए 63 का, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा डॉक्टर जाकिर हुसैन। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 64 को देख लीजिए, doctor Zakir Hussain was a great. जी हाँ, तो क्या हो जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा नहीं, वाज ए ग्रेट नेशनलिस्ट। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 65 को देख लीजिए, When Nanu Kaka is unable to express in English और Hindi he starts speaking in, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा नहीं, इन मराठी। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 66 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, the bark of justice is. जी हाँ, तो क्या हो जाएगा, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा नहीं, the bark of justice justice is bankrupt. चलिए आप क्वेश्चन नंबर 67 को देख लीजिए, nineteen Dash is not an end but a beginning. जी हाँ, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, 1963 is not an end but a beginning right answer हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 68 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, what was more important than the domestication of animals. जी हाँ, तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो 68 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं फायर। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 69 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, who wrote why I am not a Christian. जी हाँ, किसने लिखा है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बर्ट्रेंड रसेल। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 69 हो चुका है, तो अब 70 देख लेते हैं क्या बोला जा रहा है 70 में। चलिए तो आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। The old women asked dash yen for the god. जी हाँ, तो कौन कितना येन हो जाएगा? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं the old women ask 10 yen for the god. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 71 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, Saibi was a twelve, twelve years dash boy. जी हाँ, कैसे बॉय थे यानी कहाँ के थे वो? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Saibi was a 12 years Japanese boy. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 72 को देख लीजिए, dash women visit her mother's house during pregnancy. जी हाँ, तो कौन सी वुमेन हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर एक यानी ए सिलहटी वुमेन। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 73 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, who was an essayist playwright poet. जी हाँ, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 73 में? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं डोरोथी एल सेयर्स। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 74 देख लेंगे, क्या बोला जा रहा है 74 में। वेरी गुड, यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। डोरोथी एल सेयर्स इज, जी हाँ, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Dorothy L Sayers is an essayist. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 75 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, Benji asked his parents to eat in the, जी हाँ, कहाँ हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन नंबर सी यानी ईट इन द किचन हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 76 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, the bank will give interest on it and then one day when you Benji are, जी हाँ, तो आर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं आर 21 ईयर्स। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 77 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, according to Pearl S Buck the main quality of a leader is, जी हाँ, कौन सा हो जाएगा राइट आंसर? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं the quality of a leader is selflessness. चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 78, और आप राइट आंसर बताइए 78 के कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। Pearl S Buck came to know about India through, जी हाँ, थ्रू क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं थ्रू बुद्धिज्म। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 79 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, Lomov is dash years old. जी हाँ, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Lomov is 35 years old. चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवेंटी नाइन हो चुका है, आप देख लेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए 80 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चुबुकोव इज ए, जी हाँ, तो क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं Chubukov is a लैंड ऑनर। चलिए क्वेश्चन नंबर 81 को देख लीजिए। John Donne is going to dash leaving his wife behind. जी हाँ, क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाने, John Donne is going to Germany leaving his wife behind. चलिए आप क्वेश्चन नंबर 82 को देख लीजिए। Who says every atom of blood is the same in all human beings. जी हाँ, किसने कहा था? तो यहाँ पे 82 में ऑप्शन में भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, वॉल्ट विटमैन। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83 क्या बोला जा रहा है। वेरी गुड क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे। Starving through the leafless wood is from. जी हाँ, तो ये कहाँ से लिया गया है? तो यहाँ पे 83 का right answer option number C correct हो जाएगा नहीं, now the leaves are falling fast. चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर 84 क्या बोला जा रहा है। 84 में जॉन कीट्स बिलोंग टू, जी हाँ, कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो 84 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, बिलोंग टू ब्रिटेन। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 85 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। And gathering swallows twitter in the skies is taken from. जी हाँ, तो ये कहाँ से लिया गया है? तो 85 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, ऑल टू ऑटम से। चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर 86 क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर 86 में Walter de la Mare knew a dash who is now dead. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा नहीं, option number A Walter de la Mare knew a lady who is now dead. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 87 देख लीजिए। Who has made an epitaph for the beautiful lady. जी हाँ, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, वॉल्टर डिलामेयर। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 88 को देख लीजिए। How many times does the poet use the word England. जी हाँ, कितनी बार यूज किया है उन्होंने? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, 6 बार। चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर 89 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। A sonnet is a poem of dash line. जी हाँ, कितने लाइन? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जानी, 40 लाइन्स। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 क्या बोला जा रहा है 90 में, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मैकाविटी इज कॉल्ड, जी हाँ, तो क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, Meta Macavity is called the hidden paw. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 91 देख लीजिए। मैकाविटी इज ए, जी हाँ, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, मैकाविटी इज ए कैट। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 92 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। Consigning his newborn son to flames took place dash years ago. जी हाँ, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, took place 20 years ago. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 93 को देख लीजिए। A snake appears on a trough of the dash to sip water. जी हाँ, क्या हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, trough of the poet to sip water. चलिए अब देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 94 क्या बोला जा रहा है। चलिए तो राइट आंसर बताइए। Kamala Das remembers the happy days spend in the sweet company of her dash. जी हाँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा नहीं, option number C of her grandmother. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 95 को देख लीजिए। The poetess in the grandmother's house begs at dash doors. जी हाँ, यहाँ पे कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, बेग्स एट स्ट्रेंजर्स डोर्स। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 96 देख लीजिए। Which language has become a passport to jobs in India and abroad. जी हाँ, कौन सा लैंग्वेज हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, इंग्लिश लैंग्वेज। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर 97 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन यहाँ पे 97 में करेक्ट होगा।
Manohar Malgaonkar belong to, जी हाँ यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नहीं बिलोंग टू इंडिया। अब क्वेश्चन नंबर 98 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, in which century did the Indian English poetry begin to be written. जी हाँ कौन सा सेंचुरी हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नाइनटीन्थ सेंचुरी। चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर 99 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, which language is the second language in of India. जी हाँ कौन सा लैंग्वेज है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं English language is the second language of India. चलिए तो आखिरी क्वेश्चन देख लीजिए आज के इस मॉडल सेट का क्या बोला जा रहा है, the new variety of English that developed in America is called. जी हाँ क्या हो जाएगा, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं इज कॉल्ड अमेरिकन इंग्लिश। जी हाँ, तो इसी क्वेश्चन के साथ हम लोगों ने जो आज का इंपॉर्टेंट मॉडल सेट है इंग्लिश का बिल्कुल कवर कर लिया है। अगर आपने पूरे क्लास को नहीं किया तो आपको पूरे क्लास को फिर से कर लेना। जी हाँ, क्योंकि इस मॉडल सेट में हम लोग जितने भी क्वेश्चन कवर किए ये सारे ही क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, यहाँ से आपको बहुत सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाएंगे, तो आपको एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है। और मैंने जितनी भी क्लासेस इंग्लिश का ले चुका है आपको सारे क्लासेस को एक बार कर लेना है। जी हाँ, अगर आप सारे क्लासेस को कर लेते हैं तो आपको एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। जी हाँ, क्योंकि मैंने जितनी भी क्लासेस लिया है ये सारे क्लासेस आपके 2022 के पैटर्न पर ही पढ़ा है, तो आपको कर लेना जरूरी है। और आपको क्लास अच्छी लगी हो तो आपको लाइक कर देना है, अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना है। और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जितने भी क्लासेस हो सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके और आप टाइम पे क्लास को अटेंड कर सके। जी हाँ, और आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने 100 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के आंसर करेक्ट किए हैं। जी हाँ, और अब तक आपने अगर टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़ा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपको लिंक को क्लिक करके जुड़ जाना है। और मैंने लाइव कमेंट में भी पिन कर दिया, आप वहाँ से भी डायरेक्टली जुड़ सकते हैं और जो भी डाउट्स हो, जो भी क्वेश्चन हो, आप वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। जी हाँ, तो यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। तो आज की क्लास में बस इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग अगली क्लास में। Till then bye bye, tata, see you on the next class.